पश्चिम भारत एवं राजस्तान के कलौती हिल स्टेशन माउंट आबु के अरावली की उच्चतम चोटी गुरुशिकर में इस्तित उपखन अधिकारी का रहले माउंट आबु से थंडे वातावर्ण में हम देश को जनता को संदेश देना चाहते हैं कि आप अपने मामले ग्यारा तारीक को होने वाली राष्ट्रिय लोक अधालत में समझोते निप्टाएं इस अफसर पर बाउंट आबु नगरपाली का अंगन बाडी केंद्रों की महिलाएं सभी भारी संख्या में करमचारी महिला वे पुरिश लोक अधालत का संदेश लेकर चल रहे थे प्रिश लोक अधालत जो है जंता को किस पेकार की सुईदा दे सकती है और किस पेकार का न्याए जंता को इस संजोता इसे में सकता है जैसा कि सरुल सबको विधित है तो पिसले कही दिनों से विधित करवाया जा रहा है और फिर भी कोई अचूता रह गया हो तो मैं आपके मात्यम से सबको बताना चाहता हूं कि 11 तारीकों 11 दिसंबर को राष्ट्री इस्तरवा राष्ट्री लोक अधालत का आउजिन किया ज ताकि कोई वर्ग अचूता नहीं रहे इस बात से कि उन्हें इस बात की जानका ही नहीं थी कि 11 तरिकों लोक अधालत का उद्धिश्य है कि हर विवाद का एक अंत होता है यह सब को बता है अंत हीं कोई विवाद नहीं होता है लेकिन उस विवाद के पीछे एक करण होता है प्राण। बितीक कारणों को बताते हूए पेश के जाते हैं, जिससे फैसला होने के बावजूर भी विधिक कारण को समाप्त हो जाता है, लेकिन मूल गान समाप्त नहीं होता हूँ और वो फैसला फासनों को द्रण दे जाता है। लोग अदलत के में नियाले इस मूल करण को पहचाने की कोशिस करता है और मूल करण कांद किया जाता है जिससे न तो किसी प्रक्सकार की हार होती है न किसी प्रक्सकार की दीख होती है और वहां मूल करण समापो के फासला नहीं बढ़कर वास्ट्विक फैसला होता है तो यही उद्देशिय लोग अदालत का, मैं आपके माध्यम से समस्त जन्ता को अपील करना चाहूंगा, कि ग्यारा तरीको अपने मूल कारण, जो विवाद के मूल कारण है, उसको लेकर नियाले में उपस्तित हुए, आपके विवादों को सुना जाएगा, आपके मूल पितकरता हुँगा, सबसे पुर्जावान अश्रिम साहर का, जिनोंने बहुत ही सोट लोटिस में इतने अच्छी रेली का और अच्छी बवियाजन का साका रूप दिया, तन्यवाद गया पितकरना चाहूँगा, आउग से नगरभाई सतका, नगरपली का, आपके